नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। गुजरात निकाय चुनाव में BJP ने प्रचंड जीत हासिल की, लेकिन जीत का जश्न आम आदमी पार्टी के नेता arvind kejriwal मना रहे हैं। आज वो गुजरात के सूरत पहुंचे, जहां उन्होंने पार्टी की जीत का जश्न मनाया, पार्टी के कार्यकर्ताओं से मुखातिब हुए। आपको बता दें, गुजरात के निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी ने कुल 470 उम्मीदवार मैदान में उतारे थे, लेकिन उसमें से सिर्फ 27 सीटों पर ही आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जीत पाए। सूरत की 27 सीटों पर आम आदमी पार्टी को जीत हासिल हुई और इस जीत का जश्न मनाने के लिए खुद आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwal गुजरात पहुंच गए। अब सवाल यह है कि क्या ये आम आदमी पार्टी की जीत का जश्न है या फिर आने वाले वक्त के लिए विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने arvind kejriwal गुजरात पहुंचे हैं। क्या आम आदमी पार्टी अब इन निकाय चुनाव के जरिए गुजरात विधानसभा चुनाव का रास्ता खोज रही है? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि लगातार गुजरात के निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी की कोशिश यही थी कि इन निकाय चुनाव के जरिए अपना 2022 विधानसभा चुनाव का रास्ता तय कर लिया जाए, लेकिन पार्टी को करारी हार का सामना गुजरात में करना पड़ा है। भले ही 27 सीटें हासिल हुई हो, लेकिन कुल 470 उम्मीदवार आम आदमी पार्टी ने वहां मैदान में उतारे थे, लेकिन BJP ने पूरी तरीके से उन्हें ध्वस्त करने का काम किया है। इसके बावजूद भी arvind kejriwal जीत का जश्न मना रहे हैं। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी ने नगर निकाय चुनाव में 27 सीटें हासिल कर सूरत में BJP के किले में सेंध लगा दी। मैं दिल से गुजरात के लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। सूरत के लोगों ने 127 साल पुरानी कांग्रेस को खारिज करते हुए आम आदमी पार्टी को मुख्य विपक्षी दल की जिम्मेदारी दी है। तो आम आदमी पार्टी के नेता arvind kejriwal को यह बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि दरअसल उन्होंने इतनी बड़ी तादाद में उम्मीदवारों को उतारा था, लेकिन 27 उम्मीदवार ही जीत पाए। वहीं BJP जो लगातार गुजरात में सत्ता पर काबिज है, एक बार फिर से इन निकाय चुनाव में जो 6 महानगर पालिका के चुनाव हुए उसमें BJP ने प्रचंड जीत हासिल की। तो ऐसे में आम आदमी पार्टी को अपनी हार का आकलन करना चाहिए था कि आखिर क्यों, क्या वजह रही कि आम आदमी पार्टी ने इतनी बड़ी तादाद में जो उम्मीदवार उतारे थे वहां उनमें कुछ की जमानत जब्त हो गई तो सिर्फ 27 उम्मीदवार ही जीत पाए। लेकिन फिर भी आम आदमी पार्टी लगातार इस कोशिश में है कि अब इन निकाय चुनाव के जरिए 2022 विधानसभा चुनाव जो गुजरात में होने जा रहे हैं उसका रास्ता तलाशें और इसी वजह से आज वो सूरत पहुंचे, सौराष्ट्र पहुंचे, जहां वो किसानों से मुखातिब हुए और किसानों को साधने की कोशिश आम आदमी पार्टी शुरू से ही कर रही है। चाहे फिर वो uttar pradesh में हो, uttar pradesh में भी लगातार किसान आंदोलन में लगातार आम आदमी पार्टी सिर्फ इसलिए जुड़ी है ताकि आने वाले वक्त में जो uttar pradesh में विधानसभा चुनाव होने हैं उसमें अपना जो रास्ता है वो मजबूत कर लिया जाए, पार्टी uttar pradesh में मजबूत हो जाए। यही वजह है कि वो किसान संगठन के नेताओं के साथ किसान महापंचायत में नजर आ रहे हैं। तो सिर्फ और सिर्फ मकसद 2022 विधानसभा चुनाव है और यही वजह है कि ये जो जश्न आम आदमी पार्टी मना रही है इसकी वजह वो 2022 के विधानसभा चुनाव का रास्ता ही तलाश रही है। तो सूरत पहुंचकर आम आदमी पार्टी के संयोजक और delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने गुजरात की जनता को बरगलाने की पूरी कोशिश की। उन्होंने कहा कि मैं आपको फिर से आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारा हर एक कार्यकर्ता पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपना कर्तव्य निभाएगा। गुजरात में नई राजनीति का दौर शुरू हुआ है। ये ईमानदारी की राजनीति, काम की राजनीति, स्कूलों और अस्पतालों को ठीक करने की राजनीति और 24 घंटे बिजली मुहैया करने की राजनीति है। तो arvind kejriwal की तरफ से ये तमाम वादे अब गुजरात की जनता से किए जा रहे हैं, क्योंकि आने वाले वक्त में विधानसभा चुनाव होने हैं। ये दरअसल आम आदमी पार्टी की आदत रही है कि पहले झूठे वादे जनता से कर लिए जाएं, उसके बाद जब सत्ता में आए तो किस तरीके से उन वादों को आम आदमी पार्टी तोड़ती नजर आती है। इसकी बानगी delhi में हर रोज देखने को मिलती है। delhi की जनता जिससे वाईफाई देने का वादा arvind kejriwal कर चुके हैं, लेकिन चूंकि अपनी राजनीति चमकानी है इसलिए किसान आंदोलन में वो सिंघू बॉर्डर पर किसानों को, उन आंदोलनकारियों को वाईफाई की व्यवस्था देते हैं। वहीं delhi की जनता जिनसे वादा करके वो सत्ता में आई है उसे किस तरीके से झूठे वादे किए गए हैं, इसकी तस्वीर भी हर रोज सामने आ रही है। फिलहाल जिस तरीके से आम आदमी पार्टी अब delhi से बाहर अपनी सत्ता को खोज रही है, जिस तरीके से अपनी रणनीति तैयार कर रही है तमाम राज्य, फिर चाहे वो uttar pradesh हो, हरियाणा हो या फिर अब गुजरात हो, तमाम वो राज्य जहां लगातार कोशिश ये है कि आने वाले वक्त में विधानसभा चुनाव के लिए अपनी रणनीति तैयार की जाए। इसको लेकर हम आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी जब जब delhi से बाहर उन्होंने चुनाव लड़ा है, उनके नेताओं ने जमानत ही जब्त कराई है। चाहे फिर पंजाब का चुनाव हो या हरियाणा का चुनाव हो, पार्टी की बुरी हार ही हुई है। और एक बार फिर से गुजरात के निकाय चुनाव ने यह बता दिया है कि आम आदमी पार्टी गुजरात चूंकि BJP का गढ़ है, वहां BJP लगातार शासन में है और उसे तोड़ने का काम आम आदमी पार्टी की ओर से हो रहा था, लेकिन गुजरात की जनता ने एक बार फिर से अपना मत देकर आम आदमी पार्टी को मुंहतोड़ जवाब दिया है। भले ही अब 27 सीटों की बदौलत वहां आम आदमी पार्टी 2022 विधानसभा चुनाव का रास्ता तलाश रही हो, लेकिन जीत BJP की हुई है, ये आम आदमी पार्टी को नहीं भूलना चाहिए। तो delhi से बाहर जब भी आम आदमी पार्टी या arvind kejriwal ने अपनी राजनीति को आधार बनाने की कोशिश की है, चाहे फिर वो गुजरात में हो, गोवा में हो, हरियाणा में हो, पंजाब में हो या फिर अब लोकसभा के चुनाव में जिस तरीके से बुरी हार का सामना आम आदमी पार्टी को करना पड़ा है, वैसे ही तमाम जो विधानसभा चुनाव हुए हैं जिसमें आम आदमी पार्टी ने दिल्ली से बाहर अपनी किस्मत आजमाने की कोशिश की है, उसमें भी लगातार पार्टी को बुरी हार ही मिली है। फिर चाहे पंजाब के विधानसभा चुनाव हो, जिस तरीके से 2017 में ये माना जा रहा था कि आम आदमी पार्टी 2017 पंजाब चुनाव में एक अच्छा विकल्प हो सकती है, लेकिन आपको बता दें पंजाब विधानसभा चुनाव में 2017 में आम आदमी पार्टी की ओर से कुल 100 उम्मीदवार उतारे गए थे, लेकिन पार्टी सिर्फ 20 पर ही सिमट कर रह गई थी। और पंजाब में मुख्य जो विपक्षी पार्टी है वो आम आदमी पार्टी मानी जा रही थी, लेकिन किस तरीके से वहां हार का सामना आम आदमी पार्टी को करना पड़ा। 2017 विधानसभा चुनाव गोवा में जहां पार्टी ने कुल 40 सीटों में से उनतालीस पर आम आदमी पार्टी ने अपनी किस्मत आजमाई थी, चुनाव लड़ा था, लेकिन सिर्फ एक सीट ही जीत पाई थी। तो इस तरीके से तमाम राज्यों में आम आदमी पार्टी की बुरी हार ही सामने आई है। फिर चाहे वो हरियाणा के चुनाव हो, हरियाणा में जो विधानसभा चुनाव हुए उसमें 90 सीटों में से 46 विधानसभा सीटों पर आम आदमी पार्टी ने अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन उसमें से एक भी सीट आम आदमी पार्टी को नहीं मिली थी। जमानत जब्त आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की हो गई थी। तो ये हाल पंजाब से लेकर गोवा, हरियाणा और गुजरात तक आम आदमी पार्टी का रहा है। लेकिन एक बार फिर से आम आदमी पार्टी की कोशिश अब यह है कि किसान आंदोलन को मोहरा बनाकर, यही वजह है कि अब हरियाणा से लेकर uttar pradesh और गुजरात तक वो लगातार किसानों से मुखातिब हो रहे हैं। uttar pradesh में लगातार संजय सिंह, जिन पर आम आदमी पार्टी ने uttar pradesh की जिम्मेदारी सौंपी है, वो लगातार किसान महापंचायतों में शामिल हो रहे हैं। वहां किसानों को साधने की पुरजोर उनकी कोशिश हो रही है। लगातार किसान संगठन के नेताओं के साथ मिलकर वो किसान महापंचायत में पहुंच रहे हैं। इसके अलावा खाप पंचायत के जो नेता हैं उनसे लगातार गांव-गांव जाकर मिल रहे हैं। तो ये लगातार रणनीति अब आम आदमी पार्टी अपना रही है कि किसी भी तरीके से अब किसानों को मोहरा बनाकर 2022 विधानसभा चुनाव की जो राह है उसे तय किया जाए। और यही वजह है कि जब गुजरात arvind kejriwal पहुंचे हैं तो वहां न सिर्फ उन्होंने रोड शो किया, बल्कि गुजरात की जनता को यह कहा कि वो ईमानदारी के साथ उनके लिए कार्य करेंगे। लेकिन वहीं सौराष्ट्र में किसानों से भी मुखातिब हुए, किसानों से ये अपील की कि जब, जब तक ये कृषि कानून वापस नहीं होता तब तक वो अपना आंदोलन जारी रखें। तो पूरी तरीके से बरगलाने की कोशिश लगातार आम आदमी पार्टी कर रही है। किस तरीके से झूठ बोलकर सत्ता में आती है ये दिल्ली की जनता बखूबी जानती है और यही वजह है कि लगातार सवाल आम आदमी पार्टी पर अब दिल्ली की जनता उठा रही है कि आखिर किस तरीके से दिल्ली को झूठे दावे और वादे कर कर आम आदमी पार्टी के ये नेता दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal अब गुजरात पहुंच रहे हैं, वहां की जनता से झूठे दावे कर रहे हैं, झूठे वादे कर रहे हैं। इसके अलावा uttar pradesh में अपनी रणनीति तैयार करने की कोशिश।
और लगातार uttar pradesh में तो देखा गया है कि किस तरीके से संजय सिंह और सोमनाथ भारती जैसे आम आदमी पार्टी के नेता, जिन पर एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है, जिस पर दरअसल uttar pradesh की सरकार पर जो तमाम आरोप उन्होंने मढ़े हैं उसको लेकर उनकी फजीहत भी हो चुकी है। तो ये पूरी रणनीति आम आदमी पार्टी की 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर है। जिन भी तमाम राज्यों में चुनाव होने हैं उसको लेकर वो अभी से किसान आंदोलन, किसानों को मोहरा बनाकर अपनी आगे की रणनीति तैयार कर रही है। लेकिन गुजरात निकाय चुनाव की अगर बात की जाए तो उसमें BJP ने जो प्रचंड जीत हासिल की है उसे जरूर आम आदमी पार्टी को याद रखना चाहिए। और जरूरी यह है कि अपनी जीत का, 27 सीटों पर अपनी जीत का जश्न मनाने से पहले उन्हें अपनी हार का आकलन करना चाहिए। आखिर कैसे 470 सीटों पर उन्होंने अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन सिर्फ 27 सीटों पर ही आम आदमी पार्टी जीत पाई। बड़े दावे और वादे कर रही थी कि दरअसल इस बार गुजरात की जो जनता है वो BJP को नहीं पसंद कर रही है, वो BJP को सत्ता से उखाड़ फेंकना चाहती है और आम आदमी पार्टी पर भरोसा जता रही है। ये दावा मनीष सिसोदिया की तरफ से किया गया था, जिसका जवाब गुजरात की जनता ने इन निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी को दे दिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।